आज हम tutorial देखेंगे Canon R50 mirrorless camera का। फेब 2023 में ये कैमरा लॉन्च हुआ था और कैनन की तरफ से ये एक सबसे cheapest entry level mirrorless camera है, जो कि एक APS-C camera है और ये RF mount वाले लेंसेज को अडेप्ट करता है। तो आप अगर पुराने वाले लेंसेज को इसमें यूज़ करना चाहते हैं तो आपको एक अडेप्टर की ज़रूरत पड़ेगी। ये वीडियो लेकिन इस कैमरे का tutorial है। अगर आपने इस वीडियो को पूरा पूरा एंड तक देख लिया तो कैसे इस कैमरे से बेहतरीन फोटोग्राफी करनी है और कैसे आप इस कैमरे से बेहतरीन वीडियो बना सकते हो, आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी। अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए गाइस तो चैनल को कर लेना subscribe और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। मेरे चैनल पे आप बाकी सभी कैमरास के tutorial भी देख सकते हैं, डिफरेंट कैमरास के और लेंसेज के रिव्यू भी चेकआउट कर सकते हैं। उसके अलावा फोटोग्राफी के ट्यूटोरियल्स भी आपको मिल जाएंगे। तो जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं काफ़ी कॉम्पैक्ट सा कैमरा है, इसमें आपको एक फ्लिप आउट स्क्रीन मिल जाती है, तो इसलिए व्लॉगिंग के लिए कैमरा काफ़ी अच्छा हो जाता है। और क्योंकि एक mirrorless कैमरा है, इसमें आपको एक मिलता है EVF यानी कि इलेक्ट्रॉनिक व्यू फाइंडर। पीछे में आपको ये सब डिफरेंट बटन्स वगैरह मिल जाते हैं जहाँ से आप अपनी सेटिंग्स अपनी चेंज कर सकते हो। हालांकि इसमें आपको टच स्क्रीन मिलती है तो सेटिंग्स वगैरह चेंज करना आपके लिए बहुत ज़्यादा ईजी हो जाता है। एक बार हम देख लेते हैं कि फ्रंट से ये कैमरा कैसा दिखता है। तो फ्रंट से ये कैमरा कुछ ऐसा दिखता है। आप देखिए कितना कॉम्पैक्ट है। इसका वेट लगभग 375 ग्राम्स के आसपास है। अगर मैं कीमत की बात करूं तो अमेज़ोन पे 70,499 इंडियन रुपीज़ में मिल रहा है अमेज़ोन इंडिया पे। इस कैमरे का डिटेल रिव्यू देखना है तो उसके लिए भी आप मेरे चैनल पे जाके सब कुछ चेकआउट कर सकते हैं। अभी जो लेंस इस पे लगा हुआ है वो है आपका 18 टू 45 mm का लेंस और इसका एपर्चर आपका जाता है 3.5 से 6.3 तक। तो इसलिए आपको बैकग्राउंड ब्लर या लो लाइट परफॉर्मेंस इस लेंस से इतनी बेहतरीन नहीं मिलने वाली। लेकिन अगर आपको ट्रैवल फोटोग्राफी वगैरह करनी है तो उसके लिए ये ठीक ठाक है। अब हम टॉप से भी एक बार इसको देख लेते हैं। तो टॉप से आप देख सकते हैं आपको जो भी इंटरेस्टिंग ऑप्शंस है वो सिर्फ इस तरफ मिल रहे हैं। जितने भी बटन्स हैं वो इसी तरफ हैं, दूसरी तरफ कोई भी आपको बटन्स नहीं मिलते। तो यहाँ पे आपको मिल जाता है ऑन ऑफ करने का स्विच। तो जब आप इसको ऑन पे डालेंगे तो ऑब्वियसली आपका कैमरा ऑन हो जाएगा। यहाँ पे आपको एक रेड कलर का बटन मिलता है जो ऑब्वियसली आपका मूवी की रिकॉर्डिंग वगैरह को स्टार्ट या स्टॉप करने के लिए यूज़ होता है। ऊपर में आपको एक ये डायल मिल जाता है जिससे कि आप अपनी सेटिंग्स को आगे पीछे कर सकते हैं, शटर स्पीड, एपर्चर वगैरह जो आपको चेंज करना है। उसके अलावा ISO के लिए भी आपको यहाँ पे डेडिकेटेड बटन मिल जाता है। और ये हो गया आपका शटर बटन जिसको आप दबा के फोकसिंग करेंगे और फोटो को क्लिक करेंगे। और सबसे मेन चीज़ आपको यहाँ पे मिल जाता है मोड डायल, जिसमें कि आपको डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस मिल जाते हैं डिपेंडिंग ऑन कि आप कौन सी सेटिंग यूज़ कर रहे हो।
तो अब जल्दी से देखते हैं कि कैसे इस कैमरे से हम बेहतरीन फ़ोटोग्राफी कर सकते हैं। तो फ़ोटोग्राफी में जैसा कि मैंने हमेशा आपसे कहा है कि अगर आप इस कैमरे से या किसी भी कैमरे से फ़ोटोग्राफी करना चाह रहे हैं तो आप कोशिश करें या तो एम मोड, जिसको कि हम कहते हैं फुली मैनुअल मोड, या फिर ए वी मोड, ए वी यानी कि एपर्चर वैल्यू या एपर्चर प्रायोरिटी मोड, या टी वी मोड जिसको कि हम टाइम वैल्यू या शटर प्रायोरिटी मोड बोलते हैं। आप इन्हीं तीन मोड को अगर यूज़ करेंगे तो आप कैमरे को बेहतर तरीके से कंट्रोल कर पाएंगे। अगर आप इस कैमरे में, जैसे कि आपके ऑटो मोड है, आप देख सकते हैं ये ग्रीन वाला ये मोड ऑटो मोड है, ठीक है, ये भी एक सॉर्ट ऑफ ऑटो मोड है, एस सी एन वाला ये भी ऑटो मोड है, और ये वाला भी ऑटो मोड है, और ये वाला आपका वीडियो के लिए मोड हो गया। अगर आप इन मोड को यूज़ करेंगे तो इन केस में होगा ये कि कैमरा खुद ब खुद डिसाइड करेगा कि क्या उसको सेटिंग रखनी है, आप कैमरे को कंट्रोल नहीं कर पाओगे। अगर आप चाहते हैं कि आप कैमरे की सेटिंग्स को कंट्रोल करो हर सीन के हिसाब से, तो आप एम मोड को यूज़ करो या फिर ए वी मोड को या फिर टी वी मोड को। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि एम मोड में हम कैमरे को कैसे यूज़ कर सकते हैं। एम का मतलब होता है fully manual mode. Fully manual mode में बेसिकली ये होता है कि आप कैमरे की शटर स्पीड को भी सेट करते हैं और आप कैमरे की एपर्चर की वैल्यू को भी सेट करते हैं। एपर्चर बेसिकली ये होता है कि आपका जो लेंस है उसका मुंह कितना खुलेगा। अगर आपका एपर्चर की वैल्यू कम है तो आपको ज़्यादा बैकग्राउंड ब्लर मिलेगा, कैमरे के अंदर ज़्यादा लाइट आएगी, आपको ज़्यादा क्लीन इमेज मिलेगी। अगर आप एपर्चर की वैल्यू को हाई रखते हैं तो आपका बैकग्राउंड ब्लर कम होगा, कैमरे के अंदर कम लाइट आएगी, कम क्लीन आपको इमेज मिलेगी। तो ये डिपेंड करेगा कि किस टाइप की आप फोटोग्राफी कर रहे हैं। अगर आपको ज़्यादा बैकग्राउंड ब्लर चाहिए तो आप एपर्चर की वैल्यू को कम रखें, आपको कम बैकग्राउंड ब्लर चाहिए तो आप एपर्चर की वैल्यू को ज़्यादा रखें। तो जल्दी से देखते हैं कि कैसे हमें ये सारी की सारी चीज़ें चेंज करनी है। अभी आप देख रहे होंगे कि आपको एक मैसेज नज़र आ रहा है, set the lens to shooting position. तो जैसे ही जब आपने कैमरा ये यूज़ किया होगा, अगर आप इससे वीडियो या फोटो निकालना चाहते हैं तो वो आप डायरेक्टली नहीं कर पाएंगे, उसके लिए आपको लेंस को अनलॉक करना पड़ेगा। तो अभी लेंस आपको ऐसा दिख रहा है, तो आपको इसको ऐसे रोटेट करके बाहर की तरफ ऐसे निकालना पड़ेगा। तो मैंने लेंस को अनलॉक कर दिया, आप देख सकते हैं ये मैसेज डिसअपियर हो गया है और हमें काफ़ी कुछ स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। हालांकि जो भी कुछ हमें दिख रहा है वो काफ़ी ज़्यादा डार्क है, और उसका रीज़न ये है कि आप देख सकते हैं I S O की वैल्यू काफ़ी ज़्यादा कम है। आप देख सकते हैं I S O सिर्फ और सिर्फ 320 है। अब एक चीज़ जो आप कर सकते हैं जिससे कि आपका काम आसान हो जाए वो ये है कि आप इसको डाल दो ऑटो पे। तो जब आप I S O को ऑटो पे डाल दोगे तो ये होगा कि कैमरा खुद ब खुद डिसाइड कर लेगा कि जो आपने सेटिंग्स रखी है उसके हिसाब से I S O की वैल्यू इसको कितनी रखनी है। तो मैंने इसको I S O को ऑटो पे डाल दिया। इसको I S O को ऑटो पे डालने के काफ़ी सारे ऑप्शन है। या तो आप इस इन्फो वाले बटन को क्लिक करें, फिर यहाँ पे ये जो I S O दिख रहा है इसको आप ऐसे क्लिक करें और आप इसको ऐसे ड्रैग करके ऑटो पे ला सकते हैं। दूसरा ऑप्शन ये है कि जो आपने टॉप पे I S O का ये बटन देखा था, यहाँ पे आप जब इसको प्रेस करेंगे, देखो, और ये जो ऊपर में डायल था, एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ, ये वाला डायल जब आप इसको रोटेट करेंगे, देखो, तो भी आप आईएसओ की वैल्यू को चेंज कर सकते हैं। तो दोनों में से जो भी ऑप्शन आपको इजी लगता है आप उसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो मैंने अभी के लिए इसको डाल दिया है आईएसओ को ऑटो पे। अभी आप देख सकते हैं ये सामने एक पियानो रखा हुआ है, तो इस लेंस ने इसके ऊपर फोकस किया हुआ है। तो मैं लेंस को थोड़ा सा जूम आउट कर देता हूँ ताकि इसको थोड़ी सी ज़्यादा फील्ड ऑफ व्यू मिल जाए। आप देख सकते हैं सामने एक गिटार रखा हुआ है, वो भी आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहा होगा। तो उसके ऊपर इसने फोकस किया हुआ है। इस कैमरे का ऑटो फोकस बहुत अच्छा है, अपने आप जो चीज़ इसके सामने आती है उस पर ये फोकस को ग्रैब कर लेता है। तो उस हिसाब से ये काफ़ी बेहतरीन कैमरा है और ईजी टू यूज़ कैमरा है। अब हमारा आ जाता है शटर स्पीड। जब हम फुली मैनुअल मोड में होते हैं तो हमें शटर स्पीड और एपर्चर दोनों को एडजस्ट करना होता है। तो अगर हमें शटर स्पीड को एडजस्ट करना है तो हमें जो ऊपर में डायल मिला है हमें सिर्फ इसको रोटेट करना है और शटर स्पीड हमारी खुद ब खुद अपने आप चेंज होगी। तो आप देखिए मैं इसको डायल को घुमा रहा हूँ तो मेरी शटर स्पीड अपने आप चेंज हो रही है। तो क्योंकि मैं अट्ठारह पैंतालीस वाला किट लेंस यूज़ कर रहा हूँ तो मैं लगभग एक बटा चालीस की शटर स्पीड रखूँगा ताकि मुझे एक शार्प फ़ोटो मिल जाए। और जो एपर्चर की वैल्यू है जो आपको यहाँ पे दिख रही है उसको मैं मिनिमम रखने की कोशिश करूँगा। एपर्चर की वैल्यू को एडजस्ट करने के लिए आपको ये प्लस माइनस वाला ये जो यहाँ पे बटन दिखता है, इस डायल के अंदर यहाँ पे आपको एक बटन दिख रहा है, इसको दबाना है और ये जो ऊपर में डायल है इसको रोटेट करना है। आप देखिए एपर्चर की वैल्यू भी आपकी कम ज़्यादा हो रही है। तो ये दो चीज़ें अगर आपको एडजस्ट करनी आ गई तो समझ लीजिए कि आपको कैमरे को फुली मैनुअल मोड में यूज़ करना कम्प्लीटली आ गया। अब क्या करना है, देखो यार फोकसिंग तो इस कैमरा की अमेजिंग है ही। अगर आप जिस चीज़ के सामने इसको पॉइंट करेंगे, हल्का सा शटर को भी हाफ प्रेस करेंगे, देखिए ग्रीन हो गया, अपने आप ही चीज़ों को फोकस में ले लेगा और फोटो भी क्लिक कर देगा। दूसरा तरीका है, आप इसको स्क्रीन को कहीं भी टच कीजिए, जैसे ही मैंने इसको टच किया इसने फोकस को भी ग्रैब किया और फ़ोटो को भी क्लिक कर लिया। देखिए कितना सिंपल है इस कैमरा से फ़ोटो क्लिक करना। तो ऐसे आप फुली मैनुअल मोड को यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा कुछ और सेटिंग्स भी है जिनको कि आप यूज़ कर सकते हैं और चीज़ों को एडजस्ट करने के लिए, जैसे कि वाइट बैलेंस, एक्सपोजर ब्रैकेटिंग और आपका एक्सपोजर कॉम्पनसेशन, उनके बारे में भी आपको मैं धीरे-धीरे बताऊंगा। अब हम आ जाते हैं अपने अगले मोड की तरफ जो कि है हमारा एवी यानी एपर्चर वैल्यू मोड। तो हम कैमरे को डाल देते हैं एवी मोड पे।
कैमरा हमारा एवी मोड पे आ गया है, ठीक है। तो इस केस में बेसिकली हम लेंस के एपर्चर की वैल्यू को सेट करेंगे और जो शटर स्पीड है वो कैमरा खुद ब खुद डिसाइड करेगा, जो भी उसकी अवेलेबल लाइटिंग सिचुएशन है उसके अकॉर्डिंग। तो अब आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको एपर्चर की वैल्यू दिख रही है। तो इस केस में अगर आपको एपर्चर की वैल्यू को कम ज़्यादा करना है तो वो जो ऊपर में डायल था सिर्फ आपको उसको घुमाना है। इस बार आपको इस प्लस माइनस वाले बटन को नहीं दबाना। देखिए आपका ये एपर्चर का वैल्यू अपने आप कम ज़्यादा हो रहा है, ठीक है। तो हम इसको मिनिमम कर देते हैं, 4.5 पे लेके आ जाते हैं ताकि हमारे कैमरे के अंदर ज़्यादा लाइट आए, हमें ज़्यादा क्लीन इमेज मिले। इस केस में शटर स्पीड कैमरा खुद ब खुद डिसाइड करेगा, हमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। तो हमें बस फोकस करना है और फ़ोटो को क्लिक करना है। फोकस करने के लिए मैंने जैसा कि आपको बताया, जहाँ पे आपको फोकस करना है बस आप ऐसे टच कर दो और फोकस भी हो गया और आपका फ़ोटो भी क्लिक हो गया। आप इसको डिसेबल भी कर सकते हैं, जो टच टू फोकस है इसको डिसेबल करने का भी ऑप्शन होता है। आगे चल के मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप उसको डिसेबल कर सकते हैं। फिर अगर आपको फोकसिंग करनी है तो आप सिर्फ और सिर्फ ये जो आगे में शटर बटन है इसको दबा के फोकसिंग करेंगे और फ़ोटो को क्लिक कर लेंगे। तो बहुत ही सिंपल है, एवी मोड कैसे यूज़ करना है ये भी आपको आ गया। तो एवी मोड कब यूज़ करें? एवी मोड आप तब यूज़ करें कि जब आपका मेन फोकस सिर्फ और सिर्फ बैकग्राउंड ब्लर पे है। आप चाहते हैं कि हमें सिर्फ बैकग्राउंड ब्लर पे फोकस करना है, शटर स्पीड कुछ भी हो हमें फ़र्क नहीं पड़ता, हमारे लिए जो बैकग्राउंड ब्लर है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो तब आप कैमरे को एवी मोड पर डाल दें। अब हम आ जाते हैं टीवी मोड यानी कि टाइम वैल्यू मोड पे, जिसको कि हम बोलते हैं शटर प्रायोरिटी मोड भी sony और नाइकॉन के केस में। तो इस केस में हम कैमरे की शटर स्पीड को सेट करेंगे और एपर्चर की वैल्यू इस बार कैमरा डिसाइड करेगा। तो ये मोड हमें कब यूज़ करना चाहिए? ये मोड हमें तब यूज़ करना चाहिए कि जब हमारे लिए ये इंपॉर्टेंट है कि हम किसी मोशन को फ्रीज़ करना चाहते हैं। मान लीजिए कि हम किसी एक्शन को कैप्चर कर रहे हैं, कोई इंसान जंप कर रहा है, ठीक है, कोई भागता हुआ आ रहा है, तो हमें उसके भागते हुए फ्रेम को या एक्शन को कैप्चर करना है। तो उसके लिए हमें पता है कि यार कम से कम मेरे को एक बटा सौ की शटर स्पीड तो चाहिए ही चाहिए, तभी ये फ्रेम फ्रीज हो पाएगा। अगर मैंने शटर स्पीड लेट से कि एक बटा तीस रख दी तो वो फ्रेम फ्रीज नहीं हो पाएगा, थोड़ा सा उसमें मोशन ब्लर आ जाएगा, ठीक है। तो उस केस में आप इस वाले मोड को चूज़ करें और आपको जो शटर स्पीड लगता है कि जो आपके मोशन को फ्रीज़ कर सकती है उसको सेलेक्ट कर लें। शटर स्पीड को सेलेक्ट करने के लिए वो जो ऊपर में डायल है आपको सिर्फ उसको रोटेट करना है, इस वाले डायल को, ठीक है। आप जैसे जैसे इस डायल को रोटेट करेंगे आप देखिए अपने आप ये वैल्यू यहाँ पे चेंज हो रही है। आप इसको टच करके भी कर सकते हैं। आप इसको देखो यहाँ पे टच करो, ऐसे भी करके आप इन वैल्यूज़ को चेंज कर सकते हैं, बहुत ही सिंपल है, ठीक है। अभी के लिए मैं इसको एक बटा साठ की शटर स्पीड पे रख देता हूँ। अब ये कोई फिक्स वैल्यू नहीं है, मैंने एक बटा साठ रखा तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप भी एक बटा साठ रखो, ये डिपेंड करेगा आपकी सिचुएशन के हिसाब से किस टाइप के आप एक्शन फोटोग्राफी कर रहे हो। जैसे कि मान लो आप किसी भागती हुई कार का फ़ोटो ले रहे हो तो शायद आपको एक बटा दो सौ या एक बटा डेढ़ सौ की शटर स्पीड रखनी पड़े, या आप उससे भी फास्ट कोई एक्शन कैप्चर कर रहे हो, जैसे किसी बैट्समैन ने शॉट मारा, आप बॉल को कैप्चर करना चाहते हो तो शायद आपको और भी ज़्यादा शटर स्पीड रखनी पड़े। तो ये सेटिंग्स मैं सिर्फ आपको यूज़ के लिए बता रहा हूँ कि कैसे आप चेंज कर सकते हैं, लेकिन एक्चुअल सेटिंग्स क्या होगी ये आपकी सिचुएशन के ऊपर डिपेंड करेगा। तो हमने ये सब चीज़ें सेट कर ली। अब हमें करना क्या है, फोकस करना है और फ़ोटो लेना है। टच किया, फोकस हो गया और फोटो हमारा क्लिक हो गया। तो हमने सीख लिया कैसे हम टीवी मोड यानी टाइम वैल्यू मोड को भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपने इतना भी सीख लिया है ना ये tutorial, तो आपको ये camera photography point of view से तो पूरी तरीके से यूज़ करना आ गया है गैस। आप चाहे तो tutorial को यहाँ भी क्लोज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर आप इस कैमरे के बाकी फंक्शंस के बारे में भी सीखना चाहते हैं, इसको इन डिटेल जानना चाहते हैं, तो वीडियो को देखते रहना आगे भी। मैं वीडियो में क्या क्या सेटिंग होती है उसके बारे में भी बताऊंगा और इस कैमरे का जो मेनू सिस्टम है उसके बारे में भी बताऊंगा और क्या क्या आपके डिफरेंट ऑप्शंस हैं, कैसे आप उनको चेंज करते हो, ऑटो फोकस के ऑप्शंस, एक्सपोजर कॉम्पनसेशन, ये सारी चीज़ें आपको बताऊंगा। तो अब हम आ जाते हैं बाकी इंपॉर्टेंट ऑप्शंस पे। तो आप देख सकते हैं इस स्क्रीन पे आपको कितने सारे ऑप्शंस दिख रहे हैं। अब आप इनको ऑप्शंस को अगर एक्सेस करना चाहते हो, या तो आप इन बटन्स को प्रेस करके भी कर सकते हो, या फिर ये जो क्यू बटन है इसको प्रेस करके भी कर सकते हो। यहाँ पे जो आपको क्यू बटन मिल रहा है, इस वाले क्यू बटन को भी दबा के कर सकते हो। तो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि कैसे आपको करना है, ठीक है। तो अब हम आ जाते हैं ऑटो फोकस वाले ऑप्शन पे, ठीक है। तो आपको A I focus, one shot focus और सर्वो, ये तीन फोकस मोड इसमें मिल जाते हैं। तो पहले वाला जो आपका मोड है वन शॉट वाला, वन शॉट वाले मोड में बेसिकली ये होता है कि आपने एक बार एक जगह पे अगर फोकस अपना फिक्स कर दिया तो फोकस पूरी वीडियो के दौरान, फोटो के दौरान वहीं पर फिक्स रहेगा। कैमरा आपका उस सब्जेक्ट को ट्रैक करने की कोशिश नहीं करेगा। अगर आपने इसको सर्वो मोड पे डाल दिया है तो सर्वो मोड पे आपका कैमरा कंटिन्यूसली सब्जेक्ट को ट्रैक करने की कोशिश करेगा। और फिर आपका आ जाता है बीच वाला ये मोड, जिसको कि हम बोलते हैं ए आई फोकस। तो ए आई फोकस बेसिकली अपने आप डिसाइड करेगा कि कब इसको वन शॉट रखना है, कब इसको सर्वो रखना है। तो आप कैमरे को डाल के रखो ए आई फोकस पे, और इस कैमरे का जो ऑटो फोकस है बहुत इंटेलिजेंट है, आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। अब हम आ जाते हैं अगले वाले ऑप्शन पे, जिसको कि हम बोलते हैं क्राइटेरिया फॉर Automatic selection of main subject, ठीक है। तो इसमें आपको देखो कितने सारे ऑप्शन मिल रहे हैं, पीपल, एनिमल, ठीक है, ऑटो। अगर आप इसको ऑटो पे डाल दोगे तो कैमरा खुद ब खुद डिसाइड करेगा कि यार किस चीज़ को इसको प्रायोरिटी रखना है फोकसिंग करने के लिए, ठीक है। अगर आपने इसको पीपल के ऊपर डाल दिया यानी इंसान के ऊपर, तो जब भी कैमरे के सामने कोई इंसान आएंगे तो ये अपने आप उनको फोकस कर लेगा। तो अगर आप मेनली इंसानों की फ़ोटो लेते हो तो आप इसको पीपल के ऊपर रख लो, ठीक है। अगर आप एनिमल्स के फ़ोटो लेते हो तो आप इसको एनिमल के ऊपर रख दो। अगर आप किसी व्हीकल के जैसे कि कार या बाइक वगैरह उनके फ़ोटो लेते हो तो आप इसको इसके ऊपर रख सकते हो, व्हीकल डिटेक्ट के ऊपर। आप चाहो तो इसको टोटली ऑफ भी कर सकते हो। तो मैं तो यार इंसानों के फ़ोटो लेता हूँ मोस्टली, तो मैंने इसको पीपल पे डाला हुआ है, ठीक है। स्पेशली अगर आप वीडियो मेकिंग वगैरह कर रहे हो तो भी ये काफ़ी हैंडी रहेगा। अपने आप आपकी आई का भी ऑटो फोकस ये ग्रैब कर लेगा, आँख के ऊपर फोकस रखेगा और बहुत ही शार्प इसका फोकस रहेगा। फिर आपकी आ जाती है इमेज क्वालिटी, ठीक है। तो आप इसमें से सेलेक्ट कर सकते हो कौन सी आपको इमेज क्वालिटी रखनी है। तो अगर आप इसको रॉ में शूट करना चाहते हो तो रॉ में रख सकते हो। अगर आपको जे पैग में शूट करना है तो यार आप जे पैग में भी कर सकते हो, ठीक है। अगर आप एब्सोल्यूट बिगनर हो, आपको रॉ फोटो को एडिट करना नहीं आता, तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप इसको जे पैग में रखो, रॉ में मत रखो। तो आप इसको एल वाले ऑप्शन को चूज़ कर सकते हो, ये वाला इधर पे ये जो ऑप्शन है, ठीक है। अब हम आ जाते हैं अगले ऑप्शन की तरफ, जो कि आपका मीटरिंग मोड। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट ऑप्शन होता है गाइस। तो बेसिकली मीटरिंग मोड ये होता है कि जब आप किसी सब्जेक्ट का फ़ोटो लेते हैं तो उस सीन के अंदर जो आपकी लाइटिंग है उसको देख के कैमरा कैसे एक करेक्ट एक्सपोजर तैयार करे ताकि आपका फ़ोटो ना तो बहुत ज़्यादा डार्क रहे ना बहुत ज़्यादा ब्राइट रहे। तो इस केस में आपको देखो चार ऑप्शन मिल जाते हैं। तो पहली आ जाती है आपकी इवेल्युएटिंग मीटरिंग। तो ये बेसिकली आपके सीन में जो सारी की सारी ओवरऑल लाइटिंग होती है सबका एक सॉर्ट ऑफ एवरेज बना के सब चीज़ों को एनालाइज करके एक अच्छा एक्सपोजर डिसाइड करती है। फिर आपकी आ जाती है पार्शियल मीटरिंग। अगर आपका सब्जेक्ट बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली बैक लिट है, पीछे में बहुत ज़्यादा ब्राइट लाइट है, तो आप पार्शियल मीटरिंग को यूज़ कर लो। फिर आपकी आ जाती है स्पॉट मीटरिंग। तो एक पर्टिकुलर एक छोटी सी स्पॉट, जैसे कि मान लो किसी इंसान का चेहरा है, आप चाहते हो कि वो करेक्टली एक्सपोज हो, तो तब उस केस में आप स्पॉट मीटरिंग को यूज़ कर सकते हैं। और सेंटर वेटेड एवरेज, इस वाले को आप तब यूज़ करेंगे कि आपके जो ओवरऑल जो ब्राइटनेस और जो चीज़ें हैं वो आपके सेंटर वाले एरिया में ज़्यादा है, उसका एवरेज देख के आपकी एक करेक्ट एक्सपोजर तैयार हो। तो मैं यूजुअली इसको रखता हूँ इवेलुएटिंग मीटरिंग में, और जब मुझे पोर्ट्रेट फोटोग्राफी करनी है तब मैं इसको डालता हूँ स्पॉट मीटरिंग में। अब हम आ जाते हैं अगले ऑप्शन की तरफ, जो कि हमारा इस तरफ है।
ये फ्लिकर ऑफ या ऑन, तो इस वाले को आप तब ऑन रखना जब आप आर्टिफिशियल लाइटिंग में शूट कर रहे हो वीडियो। अगर आप फोटोग्राफी कर रहे हो तो तब आप इसको ऑफ रख सकते हैं। फिर काफ़ी इंपॉर्टेंट ऑप्शन आ जाता है जिसको कि हम बोलते हैं वाइट बैलेंस। तो बेसिकली वाइट बैलेंस ये करता है कि आपकी सीन के अंदर जो वाइट चीज़ें हैं उनको वाइट दिखाने की कोशिश करता है। तो आपके पास काफ़ी डिफरेंट टाइप की लाइटिंग हो सकती है। जैसे आप घर के अंदर शूट कर रहे हो, आपके पास हो सकता है येलो लाइटिंग है, आप धूप में शूट कर रहे हो तो सन की लाइट अलग होती है, बादलों की थोड़ी सी डिफरेंट आपकी इमेज आती है। तो आपको देखो कितने सारे ऑप्शन यहाँ पे मिल जाते हैं। पहले वाला ऑप्शन मिलता है डे लाइट यानी धूप, फिर अगर आप शेड में शूट कर रहे हैं तो ये वाला मिलता है, फिर ये बादलों का हो गया, ये आपका येलो लाइट अगर आप घर के अंदर येलो लाइट में शूट कर रहे हैं, ठीक है। फिर आप यहाँ पे अपनी एक कैल्विन वाली ये जो आपकी फ्लोरोसेंट यानी कि वाइट ट्यूब लाइट में अगर आप शूट कर रहे हैं, फिर आपका आ जाता है फ्लैश, अगर आप कैमरे का फ्लैश यूज़ कर रहे हैं, यहाँ पे आप अपनी खुद की एक कस्टम वैल्यू भी डाल सकते हैं और यहाँ पे आप एक कलर टेम्परेचर कैल्विन में डाल सकते हैं। तो अगर आप बिगिनर हैं, आपको समझ में नहीं आ रहा क्या रखना है, आप इसको ए डब्ल्यू बी यानी ऑटो वाइट बैलेंस पे डाल दें, कैमरा खुद ब खुद डिसाइड कर लेगा कि क्या इसको रखनी है वैल्यू। फिर हम आ जाते हैं अगले वाले उस पर जिसको कि हम बोलते हैं पिक्चर स्टाइल। तो ये बेसिकली आपके फ़िल्टर्स होते हैं, जैसे आपके इंस्टाग्राम पे फ़िल्टर होते हैं ना कि किसी फ़ोटो को ज़्यादा ब्राइट बनाना है, किसी को ब्लैक एंड वाइट बनाना है, किसी में आपके कलर्स को और ज़्यादा एनहांस कर देना, तो ऐसे ही आपको काफ़ी सारे इसमें फ़िल्टर मिल जाते हैं। तो मैं तो भाई कोई ऐसे फ़िल्टर यूज़ नहीं करता, मैं जो कैमरे से ओरिजिनल फ़ोटो मिलती है उसको यूज़ करता हूँ और फिर बाद में जो भी मुझे एडजस्टमेंट करने होते हैं उनको मैं कर देता हूँ। तो मैं इसको रखता हूँ स्टैंडर्ड पे, एस के ऊपर आप इसको डाल सकते हैं। फिर आपके आ जाते हैं क्रिएटिव फिल्टर। मैं तो सजेस्ट करूँगा कि ना ही यूज़ करो इसको, ये इतना यूज़फुल नहीं है। फिर आपका आ जाता है इमेज का जो आस्पेक्ट रेशियो है, यानी कि इमेज किस आपके फॉर्मेट में हो। तो आपको काफ़ी सारे फॉर्मेट मिल जाते हैं, जैसे three by two, four by three, sixteen by nine, one is to one, ये आपका स्क्वायर वाला फॉर्मेट हो गया जो कि आपका इंस्टाग्राम पे मोस्टली चलता है। तो मैं तो आपको कहूँगा कि आप सिक्सटीन इस टू नाइन करो, उसमें आपकी इमेज पूरी आएगी वाइड स्क्रीन पे, जो कि आप एक फुल एच डी मॉनिटर पे भी ईजिली देख सकते हैं, बिल्कुल भी वो क्रॉप नहीं होगी। अब एक काफ़ी इंपॉर्टेंट ऑप्शन आ जाता है जिसको कि हम बोलते हैं एक्सपोजर कॉम्पनसेशन। तो बेसिकली कई बार ये होता है कि आपने तो कैमरे के अंदर सारी सेटिंग्स सही डाल दी, लेकिन फिर भी कैमरा डिसाइड नहीं कर पाता कि उसका एक्सपोजर सही है या नहीं है। आपने फ़ोटो लिया, वो ज़्यादा ब्राइट आ रही है, कई बार वो ज़्यादा डार्क आ रही है, तो उस एक्सपोजर को एडजस्ट करने के लिए आप एक्सपोजर कॉम्पनसेशन को यूज़ करते हैं। और ये जो एक्सपोजर कॉम्पनसेशन होता है ये सिर्फ और सिर्फ आपका काम करता है ए वी मोड में, टी वी मोड में और पी मोड में। फुली मैनुअल मोड में ये आपका काम नहीं करता। तो अभी हमारा कैमरा है टी वी मोड में, तो हम देखते हैं एक्सपोजर कॉम्पनसेशन को हम कैसे यूज़ करते हैं।
तो एक्सपोजर कॉम्पनसेशन को यूज़ करने के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ इस वाले बटन को दबाना है, प्लस माइनस वाले, और ये जो ऊपर में डायल है हमें इसको रोटेट करना है, ठीक है। तो आप देखिए ये जो वैल्यू है ये देखिए आगे पीछे जा रही है। तो अगर मैं इसे प्लस की तरफ ले जाऊंगा तो मेरी इमेज बहुत ज़्यादा ब्राइट बन जाएगी। अगर मैं इसको नेगेटिव की तरफ ले जाऊंगा तो मेरी इमेज डार्क हो जाएगी। तो बेसिकली मुझे ये करना है कि अगर मेरी फ़ोटो बहुत ज़्यादा ब्राइट आ रही है तो मैं इसको नेगेटिव की तरफ ले जाऊंगा, यानी कि मेरा एक्सपोजर कॉम्पनसेशन नेगेटिव में होना चाहिए ताकि करेक्ट एक्सपोजर मुझे मिल जाए। और अगर मेरी फ़ोटो बहुत ज़्यादा डार्क आ रही है तो मैं इसे पॉजिटिव की तरफ ले जाऊंगा ताकि मैं एक करेक्ट एक्सपोजर कैमरे से तैयार कर सकूं। और ये एग्जैक्टली सेम एवी मोड में भी काम करेगा। तो गाइस फोटोग्राफी के लिए तो ये सिर्फ इतना छोटा सा tutorial था। अब आगे का tutorial मैं बताता हूँ आपको वीडियोग्राफी के लिए आप इस कैमरे को कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो आप देख लो कि यार माइक कहाँ पे कनेक्ट होता है। तो इस कैमरे में अगर आपको माइक को कनेक्ट करना है तो आपको इधर पे यहाँ पे एक पोर्ट मिल जाता है। आप देख सकते हैं ये एक छोटा सा पोर्ट है माइक के लिए, तो आप यहाँ पे एक्सटर्नल माइक लगा सकते हो। और ऊपर में ये जो आपका कैमरे का हॉट शू होता है फ्लैश के ऊपर, यहाँ पे उसको आप माउंट कर सकते हो। अगर आपके पास वायरलेस माइक है तो बहुत ही बढ़िया है यार, आप उसको अपने कॉलर वगैरह पे कहीं पे भी लगा सकते हो। अगर आपको इस कैमरे से वीडियो रिकॉर्ड करनी है तो आपको इस कैमरे को वीडियो कैमरे वाले आइकन के ऊपर डालना पड़ेगा, यानी कि हमने वीडियो वाले मोड को सेलेक्ट कर लिया। हालांकि मैं आपको एक और चीज़ बता दूं, अगर आपने कैमरे को वीडियो कैमरे वाले मोड पे नहीं डाला तो भी आप वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। जैसे कि अगर मैं इस कैमरे को देखिए, अभी मैं इसको एवी मोड पे डालूंगा, ठीक है, मैंने इसको एवी मोड पे डाला और अगर मैं इस बटन को दबाऊंगा वीडियो वाले को तो मेरी वीडियो रिकॉर्डिंग देखना अभी स्टार्ट हो जाएगी। मैं दिखाता हूँ आपको, बहुत ही सिंपल है। मैंने वो जो रेड बटन है ऊपर उसको दबाया, आप देखिए मेरी रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो गई, टाइम भी स्टार्ट हो गया। तो आपके पास दोनों ऑप्शन है। मैं तो आपको रिकमेंड करूँगा कि आप जिस मोड में कैमरे को डाल रहे हैं उसी मोड को यूज़ करें और सिर्फ आप रिकॉर्डिंग के बटन को प्रेस कर दें। उससे आपको एटलीस्ट ये पता रहेगा कि आप किस मोड में वीडियो रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर रहे हैं। जैसे कि अभी कैमरा एवी मोड पे है, ठीक है, तो मैंने एवी मोड में वीडियो रिकॉर्डिंग को स्टार्ट कर दिया। तो इस केस में मेरे को सिर्फ एपर्चर की वैल्यू को सेट करना है और कैमरे की रिकॉर्डिंग मेरे को स्टार्ट कर देनी है। अगर मैंने कैमरे को एम मोड में डाला है तो मैं एम मोड में कैमरे को डाल के शटर स्पीड और एपर्चर दोनों को एडजस्ट करके वीडियो रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर सकता हूँ। और अगर मैंने कैमरे को टीवी मोड में डाला है तो भी एग्जैक्टली सेम प्रोसेस, जैसा कि मैंने फोटोग्राफी में आपको बताया था, एग्जैक्टली सेम प्रोसेस रहेगा। सिर्फ और सिर्फ आपको ये जो आपको रेड कलर का बटन दिख रहा है ना, इस बटन को दबाना है और आपकी वीडियो रिकॉर्डिंग को स्टार्ट कर देना। कोई भी आपको कुछ भी एक्स्ट्रा सीखने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आप इस वाले आइकन को यूज़ करना चाहते हैं तो आप इसको भी यूज़ कर सकते हैं, इसको यूज़ करके भी आप वीडियो बना सकते हैं। अब इस केस में प्रॉब्लम ये है कि हम कैमरे की शटर स्पीड और एपर्चर को एडजस्ट नहीं कर पा रहे हैं। तो ये वीडियो मोड बेसिकली वीडियो तो रिकॉर्ड कर रहा है, लेकिन इस केस में सब चीज़ें की जो सेटिंग है वो कैमरा खुद ब खुद डिसाइड कर रहा है, तो हम कैमरे को कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं। सिर्फ हम एक चीज़ को कंट्रोल कर पा रहे हैं, इसके एक्सपोजर को। आप देखो ये वाली वैल्यू कम ज़्यादा हम कर सकते हैं इस डायल से, तो हम कैमरे का एक्सपोजर देखो कम ज़्यादा हम कर सकते हैं, लेकिन इसकी शटर स्पीड और एपर्चर क्या रहेगा हम इसको कंट्रोल नहीं कर सकते। तो इसलिए मैं रिकमेंड करूँगा आप कैमरे को अगर मूवी भी रिकॉर्ड कर रहे हो, वीडियो भी रिकॉर्ड कर रहे हो, तो भी आप एम मोड यूज़ करो या ए वी मोड यूज़ करो या टी वी मोड यूज़ करो, जैसा मैंने आपको फोटोग्राफी में सिखाया था एग्जैक्टली सेम मोड आप यूज़ करो। अब आप देख सकते हैं मूवी रिकॉर्डिंग के दौरान आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है ए एफ और एम एफ का। तो अगर आपका कैमरा ए एफ पे है यानी कि ऑटो फोकस पे, तो ऑब्वियसली ये कैमरा अपने आप चीज़ों को फोकस में ले लेगा, अपने आप ये ऑटो फोकस करेगा। जहाँ भी आप इसको पॉइंट करेंगे, देखो ये सामने गिटार की तरफ किया तो इसने गिटार को फोकस में ले लिया, हमने इसको यहाँ पे फोकस पे किया तो इसने इसको फोकस में ले लिया। लेकिन अगर आपने इसको डाल दिया है मैनुअल फोकस में तो अब कैमरा अपने आप फोकस नहीं करेगा, ये करेगा मैनुअल फोकस। मैनुअल फोकस करने के लिए जो आपको सामने में ये जो डायल मिलता है ना, ये वाला, इसको घुमाना पड़ता है, उससे आपका कैमरा फोकसिंग करता है। तो मैं आपको दिखाता हूँ, देखो अभी सब कुछ आउट ऑफ फोकस है, तो मैं वो सामने वाले रिंग को घुमा रहा हूँ, देखो अब चीज़ें फोकस में आ गई है। तो आप इस तरीके से भी मैनुअल फोकसिंग कर सकते हैं। देखो मैंने अभी चीज़ों को आउट ऑफ फोकस कर दिया, मैं वापस से उसको मैनुअली फोकस भी ले आया। अगर आप वीडियो रिकॉर्डिंग के दौरान मैनुअल फोकस करना चाहते हैं तो आप ऐसे भी कर सकते हैं। एक अच्छी चीज़ है कि आपको यहाँ पे देखिए ऑडियो के लेवल्स भी दिखाई दे रहे हैं, एल और आर, तो इससे आपको पता चल जाए कि ऑडियो कैसी रिकॉर्ड हो रही है, कहाँ तक इसके लेवल्स जा रहे हैं। तो काफ़ी यूज़फुल ये रहेगा अगर आपको अच्छी ऑडियो कैप्चर करनी है। और यहाँ पे आपको देखो फोकल लेंथ भी दिखाई दे रही है कि कितनी आपने लेंस की फोकल लेंथ रखी हुई है। वीडियो रिकॉर्डिंग को स्टॉप करना है तो वो जो ऊपर में रेड बटन है उसको हम दबाएंगे तो अपने आप वीडियो रिकॉर्डिंग स्टॉप हो जाएगी। अब हम एक बार इसका मेनू सिस्टम भी देख लेते हैं ताकि हमें पता चल जाए कि क्या-क्या ऑप्शंस हम मेनू के अंदर से चेंज कर सकते हैं। ठीक है, तो हम जाते हैं सबसे पहले वाले मेनू में। तो इमेज क्वालिटी हमने लार्ज पे रखी हुई है, ठीक है, हमने जेपैग में लार्ज रखा हुआ है, हमने रॉ को नहीं सेलेक्ट किया। आप चाहें तो रॉ भी सेलेक्ट कर सकते हैं अगर आपको बेस्ट क्वालिटी चाहिए, लेकिन उसको फिर आपको एडिट करना पड़ेगा।
ठीक है, हमने आस्पेक्ट रेशियो को सिक्सटीन इस नाइन रखा हुआ है। फिर आपका एक्सपोजर कॉम्पनसेशन हम यहाँ से भी एडजस्ट कर सकते हैं और चाहे तो जैसे मैंने आपको बताया इस वाले बटन से भी कर सकते हैं। आईएसओ की सेटिंग्स आप देख सकते हैं, हमने ऑटो पे डाला हुआ है। ठीक है, मैक्सिमम हम कितना आईएसओ रखें वो हमने यहाँ पे सेट किया है। हालांकि इस कैमरे का जाता है बत्तीस हज़ार तक मैक्सिमम आईएसओ। ठीक है, मैंने सिक्सटी फोर हंड्रेड पे रखा हुआ है, इससे ज़्यादा आईएसओ की हमें ज़रूरत नहीं पड़ती। एचडीआर शूटिंग को हमने अनेबल किया हुआ है। एचडीआर मोड को आप ऑन कर दो तो आपको डायनामिक रेंज थोड़ी सी और ज़्यादा मिल जाएगी। डायनामिक रेंज भी हमने ऑटो रखी हुई है। ठीक है, लिमिट मैक्स ब्राइटनेस इसको हम डिसेबल नहीं करते तो इससे हमारी मॉनिटर में और ज़्यादा ब्राइटनेस आएगी, हालांकि बैटरी भी ज़्यादा कंज्यूम होगी। कंटिन्यूस एचडीआर जो है one shot only every shot में भी कर सकते हो। कंटिन्यूस एचडीआर को हम वन शॉट ओनली में रखेंगे। ठीक है, इमेज अलाइन को हम अनेबल रखेंगे। एंटी फ्लिकर शूट इसको हमने डिसेबल किया हुआ है, मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। अगर आप चैलेंजिंग लाइटिंग सिचुएशन में शूट कर रहे हैं, येलो लाइट या फ्लिकरिंग वगैरह कुछ हो रही है, तो तब आप इसको ऑन कर सकते हैं। अगले मेनू में हमें मिलता है फ्लैश कंट्रोल। बेसिकली फ्लैश की सेटिंग्स इसमें आपको मिल जाती हैं। मीटरिंग मोड के बारे में हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं, वाइट बैलेंस के बारे में हम बात कर चुके हैं, वाइट बैलेंस ब्रैकेटिंग के बारे में भी हम बात कर चुके हैं, पिक्चर स्टैंडर्ड के बारे में भी हम बात कर चुके हैं। अब हम आगे के ऑप्शंस भी देख लेते हैं, जिनमें से जो इम्पोर्टेंट ऑप्शंस हैं उनको हम देख लेते हैं। ड्राइव मोड काफ़ी इंपॉर्टेंट ऑप्शन है, ये वाला ऑप्शन आपको पता होना चाहिए। तो बेसिकली ड्राइव मोड में आपको डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शन मिल जाते हैं कि अगर आपने इसको सिंगल शूटिंग में रखा हुआ है तो एक बार आप शटर को दबाएंगे तो आपका एक ही फ़ोटो क्लिक होगा। अगर आपने इसको डाल दिया है लो स्पीड कंटिन्यूस में या हाई स्पीड कंटिन्यूस में, तो जब तक आपने कैमरे का शटर बटन को दबाया है कैमरा फ़ोटो क्लिक करता रहेगा और ये कैमरा एक सेकंड में पंद्रह फ्रेम्स ले सकता है। तो ये एक सेकंड में पंद्रह फ़ोटो ले लेगा। तो अगर आपको एक हाई एक्शन को कैप्चर करना है तब आप इसको डाल सकते हो इस वाले ऑप्शन में, इस वाले में या इस वाले में। अगर आपने टाइमर लगाया, कैमरे को आपने ट्राइपॉड पे लगा दिया, इसके सामने जाके आप बैठ रहे हैं और अपना फ़ोटो लेना चाहते हैं तो तब आप इसको टाइमर पे डाल सकते हैं। आपको दस सेकंड का भी टाइमर मिलता है, दो सेकंड का भी, ठीक है। और आपका सेल्फ टाइमर कंटिन्यूस भी मिल जाता है जिसमें मल्टीपल शॉट्स ये आपको क्लिक करके देगा। तो मैं तो इसको अभी के लिए सिंगल शूटिंग पे रखता हूँ। साइलेंट शटर है, आप इसको ऑन कर सकते हो। अगर आपने इसको ऑन कर दिया तो जब आप कैमरे को फ़ोटो क्लिक करते हो तो वो खच की जो आवाज़ आती है वो आवाज़ नहीं आएगी। अगर आप किसी चर्च में हैं, किसी साइलेंट जगह पे हैं, कोई सोते हुए बच्चे का फ़ोटो ले रहे हैं, तो तब आप इसको ऑफ कर सकते हो, सॉरी ऑन कर सकते हो। ऑन कर दोगे तो आवाज़ नहीं आएगी, ठीक है। जो शटर मोड है इलेक्ट्रॉनिक फर्स्ट कर्टेन कर सकते हो आप, ये डिफ़ॉल्ट वाला है, आप इसी को ही रखो। रिलीज शटर विदाउट कार्ड, अगर आपने इसको ऑन कर दिया है तो अगर आपके कैमरे के अंदर कार्ड नहीं है तो भी कैमरा फ़ोटो क्लिक करेगा, हालांकि वो फ़ोटो कहीं पे सेव नहीं होगा।
इमेज स्टेबलाइजेशन मोड ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप इसको ऑन करके रखो। और जो आपका डिजिटल स्टेबलाइजेशन है आप इसको भी ऑन कर दो, वीडियो में ये काफ़ी काम आएगा, काफ़ी स्टेबल आपको फुटेज मिल जाएगी, ठीक है। यहाँ पे आपके जो क्विक कंट्रोल्स वगैरह हैं उनको ऐड कर सकते हो। टच शटर, ये जो वो शटर है जैसे मैं स्क्रीन को टच कर रहा था ना, फ़ोटो क्लिक हो रहा था, ये उसके लिए। अगर मैंने इसको डिसेबल कर दिया तो अब मैं जब स्क्रीन को टच करूँगा, देखो अब मैं इसको टच कर रहा हूँ तो फ़ोटो क्लिक नहीं हो रहा है, ठीक है। तो अगर मेरे को उसको क्लिक करना है तो देखो अनेबल कर दिया मैंने, फ़ोटो क्लिक हो गया जी। मैंने ज़्यादा ही कुछ फ़ोटो ले लिया, चार फ़ोटो ले लिया, इसलिए बिजी का आइकन आ गया। ओके, इमेज रिव्यू, आप कितनी देर के लिए इमेज को दिखाना चाहते हो फ़ोटो लेने के बाद स्क्रीन पे। अभी के लिए दो सेकंड है, दो सेकंड ही रखो यार। व्यू फाइंडर डिस्प्ले अनेबल कर दो यार, व्यू फाइंडर के अंदर भी आपको दिख जाएगी, ठीक है। मीटरिंग टाइमर आठ सेकंड है, आठ सेकंड पे ही रहने दो। फिर ये जो आपके आ जाते हैं बाकी के ऑप्शंस, इनमें से तो कोई मेरे को इतना इम्पोर्टेंट नहीं नज़र आ रहा है जो आपके लिए। हाँ, ये वाला ऑप्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, मूवी रिकॉर्डिंग साइज़। अब इसके अंदर आप 4K तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो, लेकिन 4K में वीडियो तभी रिकॉर्ड होगी जब आपने यहाँ पे क्वालिटी को 4K select किया हुआ है। तो आप यहाँ पे जाके मूवी रिकॉर्डिंग साइज़ को 4K पे सेलेक्ट कर दो भाई, तभी 4K में आपको वीडियो मिलेगी, वरना आपको फुल एच डी या सिर्फ एच डी वीडियो ही मिलेगी। फिर आपकी आ जाती है बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग, अगर आपको अच्छी ऑडियो गैदर करनी है, साउंड रिकॉर्डिंग ऑटो। इसको जी कभी भी ऑटो पे मत रखो, मैनुअल पे रखो, मैनुअल पे रखो। और जो रिकॉर्डिंग का लेवल है इसको थोड़ा सा ऐसे यहाँ पे नीचे ले जाओ, वरना होगा ये कि जब आप अपना एक्सटर्नल माइक इसमें लगाओगे कैमरे के अंदर और जब आप ऑडियो कैप्चर करोगे तो वो वो जो ऐसा अजीब सा नॉइज़ आता है ना यार, माइक लगाने के बाद भी बैकग्राउंड में, वो आपकी ऑडियो में आएगा और आपका सारा मज़ा किरकिरा कर देगा। तो ये याद रखना, आप मेरे को बाद में धन्यवाद बोलोगे इस सेटिंग को देखने के बाद। तो अगर आपके माइक में प्रॉब्लम आती है, आपने एक बेहतरीन माइक ख़रीदा है, महंगे से महंगा माइक ले लिया, फिर भी आपकी ऑडियो में एक अजीब सा नॉइज़ आ रहा है, मज़ा नहीं आ रहा है, तो तब आप जाओ, चाहे आपके पास निकॉन का कैमरा हो, चाहे sony का कैमरा हो या फिर कैनन का कैमरा हो, रिकॉर्डिंग लेवल को जाओ मैनुअल पे करो, ऑटो से हटाओ उसको, ठीक है। साउंड रिकॉर्डिंग को मैनुअल पे करो, रिकॉर्डिंग लेवल को काफ़ी नीचे की तरफ ले जाओ। बाद में अगर आपको ऑडियो को बढ़ानी है तो आप उसको बढ़ा सकते हो। अब ये जो ऐसी नॉइज़ आती है वो इसलिए आती है कि जब आप कैमरे को ऑटो पे डाल देते हो तो वो आवाज़ को बैलेंस करने के लिए उसको बढ़ा देता हो। जिस दौरान आप नहीं भी बोल रहे होते तो वो उन चीज़ों को ऑटोमेटिकली एक लेवल तक लेके जाने की कोशिश करता है, तो आपके जो बैकग्राउंड में एक अजीब सा जो नॉइज़ होता है वो एम्पलीफाई हो जाता है, वो फिर वो ऐसा ऐड हो जाता है। I hope आपको समझ में आ गया हो, बट जो सोल्यूशन है वो आप इसको ट्राई करना, आपका वो नॉइज़ बिल्कुल गायब हो जाएगा। विंड फिल्टर को आप ऑटो पे डाल सकते हो, चाहे तो डिसेबल भी कर सकते हो। अगर आप घर के अंदर शूट कर रहे हो तो वैसे भी विंड नहीं होगी। फिर आपकी I S O speed settings video के अंदर आप छः हज़ार चार सौ, बारह हज़ार आठ सौ जो आपको पसंद आए उसको कर सकते हो। मैं छः हज़ार चार सौ पे इसको डाल देता हूँ। अगला वाला ऑप्शन आ जाता है ऑटो स्लो शटर। तो अगर आपने इसको ऑन कर दिया है तो जब आपका डार्क आप मूवी को शूट कर रहे हो तो उसको थोड़ा सा ये ब्राइट बना देगा, ठीक है। अगर आपने इसको ऑफ कर दिया तो उसको ब्राइट करने की कोशिश नहीं करेगा, डार्क चीज़ें डार्क ही रहेगी। तो वो डिपेंड करता है, अगर आपको ज़्यादा ब्राइट चीज़ें चाहिए तो इसको आप पहले वाले मोड पे डाल दो, ठीक है। दूसरा वाला, अगले वाला अगले वाला ऑप्शन तो आपका डिसेबल्ड है। फिर आपका आ जाता है shutter button function for movie. तो इसमें आप सेलेक्ट कर सकते हो कि हाफ प्रेस पे कि क्या करे, ठीक है। हाफ प्रेस पे ये मीटर करें, मीटर यानी एक्सपोजर को करेक्ट करने की कोशिश करें और फोकस की भी कोशिश करें। तो मैं तो कहूँगा आप इसको पहले वाले ऑप्शन पे ही रखो, तो उससे ये होगा कि जब आप शटर बटन को हाफ प्रेस करोगे तो वो एक उसका एक्सपोजर तैयार करने की कोशिश करेगा और फोकसिंग भी कर लेगा। अब आपका आ जाता है अगला वाला ऑप्शन ऑटो फोकस का, ठीक है। ऑटो फोकस में हम ऑलरेडी बता चुके हैं one shot, A I focus और जो भी आपको यूज़ करना है, तो मैं तो इसको ए आई फोकस पे रखता हूँ। सब्जेक्ट टू डिटेक्ट हमने पीपल के ऊपर रखा है, ठीक है। आई डिटेक्शन है ना, इसको अनेबल रखो। आई डिटेक्शन को अगर आप अनेबल रखोगे तो जब भी आप कैमरे के सामने जाओगे, आप वीडियो में हो या फोटो में हो, तो आपकी आई को डिटेक्ट करके आपके चेहरे के ऊपर ये फोकस रख लेगा। फोकस मोड को आप ए एफ रखो भाई, मैनुअल फोकस कर दिया तो आपको जो आगे लेंस है उसको घुमा के ही फोकसिंग करनी पड़ेगी, ठीक है। प्रीव्यू ऑटो फोकस इसको अनेबल रख सकते हो। Touch and drag A F setting अभी के लिए आप इसको ऑफ रख सकते हो। मैनुअल फोकस पीक सेटिंग्स, अगर आप मैनुअल फोकस करना चाहते हो, अगर आपने इसको ऑन कर दिया तो जब आप मैनुअल फोकसिंग करोगे तो कुछ कलर वाला जो हिस्सा है वो आपका हाईलाइट हो जाएगा, तो उससे पता चल जाएगा कि क्या चीज़ फोकस में है और क्या चीज़ फोकस में नहीं है, ठीक है। मूवी सर्वो ए एफ इसको आप अनेबल रखो भाई, वरना मूवी के दौरान, वीडियो रिकॉर्डिंग के दौरान आपका ऑटो फोकस नहीं होगा। लेंस इलेक्ट्रॉनिक मैनुअल फोकस इसको आप ऑफ रखो। फोकस रिंग कंट्रोल इसको फोकस रखो। तो जो आपका ये जो फोकस रिंग है ये, ये वाला, ये फोकस के ही लिए यूज़ हो, ये बेसिकली उस चीज़ को सेटिंग कंट्रोल करती है। फिर आपकी ये प्लेबैक वाली सेटिंग्स आ गई, इसके अंदर से आप डिलीट कर सकते हो इमेज, ठीक है। प्रोटेक्ट करना है, कुछ कॉपीराइट डालना है, ये सब आपको ऑप्शंस मिल जाते हैं, इतने भी इंपॉर्टेंट नहीं है। क्रॉप करना है आपको, एच ई I F यानी कि जो इनका रॉ फॉर्मेट है उससे जेपैग में कन्वर्ट करना है, वो ऑप्शन मिल जाता है। स्लाइड शो, कितने कितने इमेजेस आप जंप करना चाहते हो जब आप अपना स्लाइड शो कर रहे हो, इस वाले बटन से बेसिकली आप प्रीव्यू कर सकते हो जो आपने इमेजेस लिए हैं।
Playback information display, auto focus की इंफॉर्मेशन हो, ये सारी चीज़ें, मूवी रिकॉर्डिंग टाइम वगैरह, ये सब चीज़ें आप यहाँ से ऐड कर सकते हो। यहाँ पे आपको वाईफाई वाली सेटिंग्स मिल जाती है। इसके लिए मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा कि कैसे आप इस कैमरे को अपने स्मार्टफोन से कनेक्ट कर सकते हो और आप वायरलेसली इसको ऑपरेट कर सकते हो। फ़ोटो लेने के लिए, इमेजेस को ट्रांसफ़र करने के लिए, उसमें ही आप देख सकते हो कि कैमरे को क्या दिख रहा है, सब कुछ आप कंट्रोल कर सकते हो। ठीक है, कैमरे का नाम यहाँ पे यहाँ पे डाल सकते हो। ब्लूटूथ की भी इसमें सेटिंग्स है, जीपीएस की भी सेटिंग्स है, तो काफ़ी बेहतरीन ये कैमरा है। अगले वाला आपका सेटिंग्स का आ गया फोल्डर, तो यहाँ पे आपको कैमरे को फॉर्मेट करना है, कार्ड को फॉर्मेट करना है, उसका ऑप्शन मिल जाता है। ठीक है, आप ऐड रोटेट इन्फो इसको अनेबल कर सकते हो। तो जब आप कैमरे को रोटेट करोगे ना ऐसे वर्टिकली, तो आपकी वीडियो भी वर्टिकल फॉर्मेट में शूट होगी, जैसे कि आपके मोबाइल फ़ोन में शूट होती है जब आप उसको स्टोरेज वगैरह के लिए डालते हो। यहाँ पे आप टाइम डाल सकते हो, डेट डाल सकते हो, लैंग्वेज सेट कर सकते हो। वीडियो सिस्टम पैल पे रखना है, अगर आप इंडिया में हैं, यूरोप में हैं, पाकिस्तान में है, अमेरिका में है, तो आप इसको एन टी एस सी रख देना। गाइड वगैरह को आप सबको अनेबल रख सकते हो, वॉल्यूम को कम ज़्यादा कर सकते हो आप, जो भी आपको रखनी है। ठीक है, व्यू फाइंडर की इंफॉर्मेशन, ब्राइटनेस वगैरह होगी जी। टच कंट्रोल स्टैंडर्ड, रीसेट करना है आपको कैमरा तो यहाँ से कर सकते हो। अगर आपकी थोड़ी सी सेटिंग्स आगे पीछे हो गई है तो आप इसको रीसेट कर दो, ओरिजिनल सेटिंग्स में आ जाएगा। बैटरी की इन्फॉर्मेशन है, कॉपीराइट इन्फॉर्मेशन, आपका फर्मवेयर जो कैमरे के अंदर कौन सा सॉफ्टवेयर चल रहा है और लेंस के अंदर कौन सा सॉफ्टवेयर चल रहा है, वो यहाँ से आपको पता चल जाएगा। यहाँ पे आपको कुछ मोस्ट यूज सेटिंग्स मिल जाती है और ये जो फेवरेट्स है यहाँ पे आप अपनी फेवरेट सेटिंग्स को ऐड कर सकते हो, ताकि जो सेटिंग्स आपको बार बार मेनू में जाके चेंज करनी पड़ती है तो मेनू में ना जाना पड़े, आप यहीं पे इनको ऐड कर लो। वीडियो लंबी होना भी ज़रूरी था क्योंकि ये कैमरा इतना इंपॉर्टेंट है, इसके अंदर इतनी फीचर्स है और मैं चाहता था कि आपको इन डेप्थ नॉलेज मिल जाए इस कैमरा की, ताकि इस वीडियो को देखने के बाद आपके मन में कोई सवाल ना बचे। तो गाइस बड़ी मेहनत से आपके लिए वीडियो बनाई है, तो यार वीडियो को लाइक करना तो बनता है, चैनल को सब्सक्राइब करना भी बनता है और इस वीडियो को शेयर करो यार अपने फ्रेंड्स वगैरह के साथ। तो गाइस ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए, ऐसे ही अपना प्यार देते रहिए, ताकि हम इस चैनल को काफ़ी आगे तक लेके जा सकें।